भारत में तेरहवीं शताब्दी अजमेर में एक बहुत बड़े सूफी संत कवि हुए थे, जिनका नाम था Khwaja Moinuddin Chishti. उनके जीवन में एक बहुत सुंदर प्रसंग है। सूफियों में वो शायद ऐसे पहले संत थे जिन्होंने संगीत को आत्मसात किया, संगीत को एक मार्ग बताया परमात्मा मिलन का, और जो भी गाया वो संगीत के द्वारा गाया। बहुत लोगों का विरोध था क्योंकि इस्लाम में इस सब, इन सब चीज़ों की मान्यता नहीं थी, परंतु संगीत ही उनका जीवन था। बाकी सभी मुसलमान लोग जो थे दिन में पांच बार नमाज पढ़ते थे, परंतु ये जो सूफी फकीर थे वो उस समय गीत गाते थे, तो लोगों का और ही ज़्यादा विरोध था। एक बार ऐसा हुआ कि उनको पता चला कि एक ऐसे ही दूसरे सूफी संत जिलानी या जिलानी बगदाद से आ रहे हैं उनके पास उनसे मिलने, और सब लोगों ने भी उनको समझाया, कम से कम उनके सामने तो तुम ये गाना बजाना नहीं करना, क्योंकि ये सब इस्लाम में अलाउड नहीं है। उन्होंने कहा ठीक है। और शायद ही उनके जीवन में पहली बार जब वो बगदाद से जिलानी संत आते हैं तो वो उनके साथ बैठते हैं मौन में और कुछ नहीं गाते, कुछ नहीं संगीत की चर्चा होती। परंतु इस तरह दोनों जब एकांत में बैठे रहते हैं और मौन में बैठे रहते हैं, अचानक कथाओं में आता है कि उनके घर में जो वाद्य थे, जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट थे, वो अपने आप बजने लगे। वो सभी अपने आप बजने लगे। लोगों को आश्चर्य हुआ, बगदाद से आए वो जिलानी संत, आखिर कह ही दिया उन्होंने, तुम चाहे कितने भी छुपाने की कोशिश करो, तुम नहीं छुपा पाओगे, क्योंकि संगीत तुम्हारा क्या बन चुका है, स्वभाव बन चुका है। तुम ना गाओ, परंतु अब तुम्हारे ये जो वाद्य है, ये तुम्हारे जो यंत्र है, वो गाने लगे हैं।
वैसे दिखाया गया है बगदाद से आया यह सूफी संत, ये भी इस तरह की मान्यता नहीं रखता था कि भक्ति में, इबादत में संगीत का, संगीत को लिया जाए, परंतु जब यह ऐसी अभूतपूर्व घटना को देखता है तब वो ये वाक्य कहता है कि ये तुम्हारा स्वभाव है। तो जो जिसका स्वभाव है, चाहे कितना ही उस स्वभाव से दूर भागे, जो जिसका स्वभाव है उस स्वभाव को कितना ही छिपाने का, दबाने का प्रयत्न किया जाए, फिर भी वो बार बार उभर कर आएगा। उसी तरह आत्मा का स्वभाव क्या है? हम्म? आत्मा कैसी है? आप सुन रहे हैं यहाँ कुछ दिनों से। आत्मा का स्वभाव क्या है? शांति। आत्मा का स्वभाव है प्रेम। आत्मा का स्वभाव है आनंद। आत्मा का स्वभाव है शक्ति। इसलिए जब जब आत्मा स्वयं को कमजोर महसूस करती है, दुख की अनुभूति होती है, क्योंकि वो उसका स्वभाव नहीं है। जब जब वो अपने निज स्वभाव से दूर भागती है अशांति की ओर, एक अस्वस्थता, एक बेचैनी उत्पन्न होती है, क्योंकि आत्मा की चाह सुख की है, प्रेम की है, आनंद की है। यदि उसे वो बाहर नहीं मिला, अंदर नहीं मिला, तो वो बाहर भागती है। और इस संसार में जो सुख है, अनित्यम असुखम लोकम, उन सुखों के पीछे दौड़ के, उन सुखों के पीछे भागते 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 थक जाती है।